Hi everyone, welcome back to shaliniclasses. First of all good evening to everyone. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप बहुत अच्छे हैं, बढ़िया हैं, स्वस्थ हैं। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं आज की इस क्लास में। और आप लोग के लिए, आप लोग की बहुत अच्छी बात है कि आप लोग का कल से ही सेशन स्टार्ट है। आप लोग अपने कॉलेज में ज़रूर जाइएगा एक बार, ठीक है? ध्यान से सुन लीजिए, ज़रूर जाइएगा ताकि आपको पता चलेगा वहाँ पर क्या है, कैसे हो रहा है, क्या क्या चीज़ें हैं। वो लोग सारी बातें बताते हैं, जो चीज़ें नहीं बताते वो हम लोग बता देते हैं। तो ये ध्यान रखिए, आप ज़रूर जाइएगा, आपको बहुत कुछ पता चलेगा, आपकी बहुत सारी हेल्प होगी। तो वो 21 से स्टार्ट हो रहा है, तो 21 से काउंटिंग करके 6 महीने लेते हैं, उसके हिसाब से फिर आगे इंटर्नशिप, एग्ज़ाम चीज़ें होती हैं। आपके एग्ज़ाम 2024 में होंगे, समय के साथ सब बताए जाएंगे, अप्रैल से पहले नहीं होंगे, इतना ध्यान रखिएगा। तो बहुत समय है, 3-4 महीने की शुरुआत है और हम एक प्रकार से शुरुआत अब कल से और अच्छे तरीके से करेंगे, जहाँ पर मैं आपके साथ लाइव भी इसी बीच में मिलूँगी। आप लोगों को मैं जल्द से जल्द आप लोग के लिए लाइव क्लासेस करने वाली हूँ, तो वहाँ पर ये चीज़ें होंगी। और आप लोग की जो दूसरी क्लास होनी है वो समय के साथ जल्दी ही करूँगी, यानी कि अगर हो सकता है तो वो मैं आपकी 1 दिसंबर से स्टार्ट करूँगी, जिसमें आपकी 2 क्लास डेली की डेली 2 क्लास होगी और उसकी एक क्लास आपको क्लासेस बाय शालिनी में मिलेगी। यानी कि मेरा मानना है और मेरा कहना क्या है, ध्यान से सुनिएगा। एक चैनल हमारा shaliniclasses है, एक चैनल हमारा क्लासेस बाय शालिनी है। इसका लिंक मैंने आप सभी को दे दिया है और हमेशा देती हूँ, आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर 2 क्लास होगी, अभी एक हो रही है शाम को 4 बजे, दूसरे का जो टाइम है आप लोगों को कौन सा टाइम अपने हिसाब से बात करके मुझे एक बता दो ना, कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा, मुझे मिल जाएगा। यहाँ पर जो टाइम होगा वो मैं आपको बताऊंगी अपने हिसाब से, और वो हो सकता है सुबह के 10 बजे भी रहे, सुबह के 10 बजे भी 10 AM पर रहे। तो यहाँ पर आपके क्वेश्चंस की क्लासेस होगी और यहाँ पर आपके थ्योरी की क्लासेस होगी। ये क्लास दो अलग अलग जगह इसलिए होती है क्योंकि एक जगह पर इस चैनल पे बहुत सारी क्लासेस अपलोड होती है, तो सबका नोटिफिकेशन आपको नहीं जाता, जिसकी दिक्कत आपको बहुत होती है। आप इसकी कंप्लेन हमें बार बार करते हो। तो डियर, जब इतने सारी क्लासेस अपलोड होगी तो यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं भेजता टाइम पर, लेट में भेजता है। तो मैं चाहती हूँ कि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। इसके लिए आप सभी टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। टेलीग्राम का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दिया गया है, नीचे देखिए तो आपको मिल जाएगा, और पिन करके भी दिया जाता है चैट बॉक्स में, ऊपर देखिए ब्लू कलर का दिखता है। आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कर सकते हैं, shaliniclasses आपको मिल जाएगा। 9000 से ज़्यादा वहाँ पे मेंबर हो चुके हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, तो आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। फिर आपकी कोई भी क्लास मिस नहीं होगी। हमारी क्लास की जो टाइमिंग है शाम को 4 बजे हो रही है। दूसरी टाइमिंग क्लास की जो टाइमिंग रहेगी वो हम लोग तकरीबन 8 बजे रखेंगे, रात में 8 बजे। तो वो मैं आपको समय के साथ बताऊँगी, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये सारी अपडेट है जो मैंने आपको शुरुआत में बताई। आप सभी ये बात को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, टाइम पर आइए, कॉलेज जाइए, नए फ्रेंड्स को आपके साथ मिलेंगे, वहाँ पर इस चैनल के बारे में बताइए, सबको साथ में लेकर एक साथ पढ़िए, अच्छे तरीके से पढ़िए। कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। चलिए, अब आज हम सोशल साइंस की क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं। सोशल साइंस को हिंदी में हम सामाजिक अध्ययन कहते हैं। आप ये सर्च कर सकते हैं SST class by Shalini classes, DElEd first semester SST class, DElEd first semester social science class by Shalini classes या शालिनी मैम। आप ऐसा करके सर्च करेंगे आपको ईजिली मिल जाएगा। तो ये सोशल साइंस की क्लास जो है इसके बारे में जान लीजिए। पहली बात, यह 50 नंबर का पेपर है, दूसरे दिन आपका होगा, मैथ के पेपर के होने के बाद होगा। 40 प्रश्न इसमें आएगा, 25 नंबर का इसमें पासिंग का क्राइटेरिया रहेगा, 24 आएगा तो बैक लग जाएगी और 15 आपको बहुविकल्पी आएंगे, इतना ध्यान रखिएगा। ये पेपर काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि इसमें 46, 47, 48 तक हाईएस्ट नंबर मिलता है। कॉपी लिखने के लिए यही पेपर 50 नंबर के 3 पेपर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। चलिए आज जब इनकी शुरुआत कर रहे हैं तो ये जानते हैं कि हमें इसमें इतिहास के बारे में पढ़ना है। जैसे हमारी सोशल साइंस में हिस्ट्री होती है, पॉलिटी होती है, हमारी ज्योग्राफी होती है, वो सेम चीज़ें इसमें भी हैं। हमें यहाँ पर शुरुआत करनी है वो हिस्ट्री से करनी है। हिस्ट्री क्या होती है, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ। आप में से बहुत सारे बच्चे आते हैं, सुनीता आती हैं, राम जी आते हैं, और भी कई सारे बच्चे यहाँ पर आते हैं, प्रज्ञा आती हैं, देव आते हैं, शिवानी आती हैं, शिवांगी आती हैं, कई सारे स्टूडेंट्स हैं। मैं आप सभी से पूछना चाहती हूँ, ज़रा बताइए कि आप लोग यहाँ पर सोशल साइंस में मैं अगर पूछूँ कि हिस्ट्री क्या होती है या इतिहास क्या होता है, आप क्या बताएंगे? एक लिखिए, एक स्टेटमेंट लिखिए, एक लाइन लिखिए, खुद को चेक करिए कि मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ, इतिहास क्या होता है, इतिहास का अर्थ क्या है, आप इतिहास से क्या समझते हैं, या अब तक आपने जो इतिहास में पढ़ा है वो क्या पढ़ा है। एक क्वेश्चन सिंपल सा, एक लाइन का आंसर मुझे चाहिए, क्या आप बता सकते हैं? बहुत बेसिक सी बात, बहुत छोटा सा आंसर आपको बताना है। तो यही चीज़ हमें इस पे पूरे सिलेबस में जाननी है, इतिहास क्या है, उसका अर्थ क्या है, महत्व क्या है। आइए जानते हैं। तो इन सबको जानने से पहले ये जानते हैं कि इतिहास जो शब्द है वो पहले बना किससे है, वो जानो तब आपको और चीज़ें समझ में आने लगेंगी। इतिहास शब्द जो है वो संस्कृत शब्द है, वो संस्कृत लैंग्वेज का शब्द है, यानी कि संस्कृत भाषा का शब्द है। इतिहास शब्द संस्कृत भाषा का है, जिसकी मीनिंग होती है, जिसका अर्थ होता है इति। देखिए इतिहा और आसीत ये लिखा हुआ है, जिसका अर्थ होता है इतिहा आसीत, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है ऐसा हुआ था या ऐसा रहा है, मतलब ऐसे रहा, ऐसा हुआ था उस समय, क्योंकि हम जानते हैं कि इतिहास में वो सारी चीज़ें आती हैं जो बीत गई होती हैं, तो ऐसा कभी हुआ था, ऐसा कभी हो रहा था, तो ये चीज़ें होती हैं इतिहास की मीनिंग, जो कि ये एक मल्टीपल चॉइस बहुविकल्पी प्रश्न बनेगा। इसकी मीनिंग से भी एक प्रश्न आ सकता है, ध्यान रखिएगा। तो दो प्रश्न भी मैंने आपको दो लाइन में बता दिए।
इतिहास शब्द वह ज्ञान है जो किसी समय के घटनाओं को विवेचित करने के लिए बनाया गया। विवेचित का मतलब बताने के लिए कि ये चीज़ें ऐसी घटनाएं थी जो एक कालक्रम के दौरान घटित हुई थी, ऐसा कुछ भी था, ऐसा कोई इंसिडेंस था जो उस समय हुआ था। तो ये ध्यान रखना है कि किसी समय की घटनाओं को विवेचित करने के लिए, वर्णित करने के लिए बनाया जाता है ताकि हम उन घटनाओं की पूरी जानकारी प्राप्त करें और उन्हें सीख सकें। हम अपने पास्ट से बहुत कुछ सीखते हैं, बिल्कुल सीखते हैं। उन्हीं पास्ट से हम हर चीज़ जान पाते हैं कि कभी ऐसी कोई कंडीशन अगर आई हुई है तो आपने क्या किया, आपने क्या बनाया था, या आपने उस समय क्या किया था, कैसे निवारण किया था, ये सब कुछ आता है। हम अपने पास्ट को रिपीट करते हैं, हम अपने पास्ट को रिपीट करके बहुत कुछ सीखते हैं। तो ये चीज़ हमें हेल्प कौन करता है? इतिहास के स्रोत। ये जो हिस्ट्री होती है वो हमें कहते हैं ना, it's history repeat itself, खुद को रिपीट करती है, ये चलता है एक क्रम। तो इतिहास शब्द संस्कृत भाषा के शब्द से बना है जिसका अर्थ होता है इतिहास प्लस आसीत, जिसका मीनिंग है ऐसा कभी हुआ था या ऐसा रहा है। इतिहास वो ज्ञान होता है, ये एक ऐसा ज्ञान है जिसमें कोई घटना कभी घटित हुई है, हमको उसके बारे में पूरी जानकारी देता है। बहुत सॉलिड तरीके से मैंने आपको एक सिंपल बात बताई जो कि आपको लिखने को 1 से 2 नंबर में आती है। आपको 1 नंबर में पूछेगा प्रश्न इससे, इतिहास क्या होता है, आप इतिहास से क्या समझते हैं, इतिहास क्या है, अपने शब्दों में बताइए, वर्णन करिए। अब यहाँ तक क्लियर हो गया। एक पैराग्राफ पूरी तरीके से क्लियर करते हुए चलिए कि हाँ मैम मेरा इतना क्लियर है, अब अगर बनेगा प्रश्न तो आप कर लेंगे, लिख लेंगे। नेक्स्ट आइए, इनमें कुछ और चीज़ें हैं जैसे मानव अपने अतीत के संबंध में जिज्ञासु रहा है। हम अपने जो भी चीज़ें रही हैं, हम तो अपने जो एंसेस्टर्स होते हैं उनको जानने का बहुत प्रयास करते हैं। जैसे कहते हैं कि हम पहले बंदर की प्रजाति से आए हैं, क्योंकि हमारे कुछ हरकतें और बंदर की कुछ हरकतें एक जैसी होती, बस पूंछ नहीं है। तो मानव अपने अतीत के संबंध में बहुत जिज्ञासु रहा है। वो अपने अतीत को जानने के लिए काफ़ी खोजी नेचर का रहा है कि हमें जानना है हम कहाँ से आए हैं, हम कहाँ से हैं, कब बने, कैसे बने। अपने निवास स्थल में समर्पित जो भवन है, जो दुर्ग मंदिरें हैं, जो तालाब है, बावड़ी है, इन सब की सामग्री की सहायता से वो अपने प्राचीन का अनुमान लगाता है कि मंदिर आज भी है, मंदिर उस समय भी था, मंदिर को किसने बनाया, मंदिर क्यों बना, मंदिर बनाने के लिए किसके दिमाग में बातें हैं, जो ये भवन है ये कौन बनाया, क्यों बना, कब बना, पहली बार कैसे बना, कौन बनाया, क्यों बन गया, और ये गिरा क्यों नहीं, क्या क्या चीज़ें हैं, कितना सोचा, किसने सोचा, ये सारी चीज़ें हमारे दिमाग में चलती रहती हैं। इतिहास के अध्ययन से हमें मानव का जो एक विकास है कि पहले क्या था, फिर कब आया, कैसे कैसे चेंज हुए, कैसे कैसे लोगों में जानकारियाँ हुई, कैसे कैसे हम क्या क्या डेवलपमेंट किए, इन सब के बारे में हमको वन बाय वन करके एक एक स्टेप पढ़ते जाते हैं, एक एक स्रोत से हमें ढेर सारी इन्फॉर्मेशन मिलती जाती है। ध्यान रखिएगा, ऐसे ही हम हर चीज़ को जानते हैं। आपको जो प्रश्न बनेगा, जिस भी टॉपिक से प्रश्न बनता है कि हाँ इससे प्रश्न बनेगा, वो मैं बताती हूँ कि यहाँ प्रश्न बनेगा, इसको ध्यान रखो। और जो आपको स्टोरी के जैसे पढ़ना है, स्टोरी के जैसे सीखना है, स्टोरी के जैसे सुनना है, वो आपको नॉर्मली सुनना है। इतिहासकार बहुत सारे हैं। इतिहासकार प्राचीन काल की जानकारी के लिए कुछ निश्चित स्थानों से मदद लेते हैं। हाँ, जो इतिहासकार के इतने सारे स्रोत अवेलेबल हैं, जिनको मैंने पढ़ा, आप पढ़ रहे हैं, हमेशा से पढ़ते आते हैं हम लोग, तो उसमें बहुत सारे जो स्थान हैं, प्लेस हैं, जगह हैं, चीज़ें हैं, उनके बारे में बहुत सारी बातें होती हैं। जैसे अगर हम आज मंदिर देखते हैं, भवन देखते हैं, उस समय के बहुत सारी चीज़ें चित्रों के माध्यम से देखते हैं, या वहाँ जाकर भी थोड़े बड़े पुर्जे वगैरह कुछ बचे हैं उनको देखते हैं, या म्यूज़ियम में देखते हैं, तो उनके हिसाब से बहुत एक एस्टिमेट लगा लेते हैं। तो वैसे जैसे बहुत सारे औज़ार हैं, बहुत सारे जीवाश्म हैं, पात्र हैं, भोज के पात्र हैं, खाना खाने के जो बर्तन वगैरह होते हैं वो सब, आभूषण, इमारत, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, चित्र है, यात्री हैं, यात्रियों का वर्णन है, उन यात्रियों के द्वारा लिखी गई किताबें हैं, उनको हम जब पढ़ते हैं तो हमें बहुत सारी जानकारियाँ मिल जाती हैं और हम अलग अलग सोर्स इकट्ठा करके उसको एकजुट कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमें इतिहास का जो हमारा एंसेस्टर्स का रहा है या इतिहास से पहले क्या होता था, उनके बारे में हमें जानकारी हो जाती है। यहाँ तक क्लियर हुआ सभी को? चलिए फटाफट क्लास को लाइक करिए, जिन्होंने क्लास को अभी तक नहीं लाइक किया, क्योंकि मंदिर में आना है तो घंटी ज़रूर बजाना है, इतना ध्यान रखिए। टाइम पर आइए, सीखिए, पढ़िए, लर्न करिए। प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में पूछिए, हर चीज़ समय के साथ होगी और आपकी डेली 20 मिनट की क्लास यहाँ पर होगी, डेली की डेली 20 मिनट की होगी। लाइव आऊँगी तो 1 घंटे की लूँगी, जब मैं लाइव आपको जल्दी ही मिलूँगी। ध्यान रखना, इस नवंबर के 10 दिन के जो फेज़ है इसमें आपको मैं मल्टीपल टाइम लाइव मिल जाऊँगी। जहाँ तक ये हो सकता है कि कल ही शायद मैं आ जाऊँ, समय के हिसाब से देखूँगी क्योंकि टाइम मैनेज करना पड़ता है। ठीक है, आगे बढ़ी, यहाँ तक क्लियर है? I hope so सबको ईजिली समझ में आएगा, प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप 1 से 2 बार रिपीट कर लेंगे तो और नहीं होगी। आगे बढ़िए, इतिहास का महत्व है। अब इतिहास के महत्व के बारे में थोड़ी सी जानकारी इकट्ठा करते हैं कि हम इतना कुछ पढ़ तो रहे हैं, प्रॉफिट क्या है, इम्पोर्टेंस क्या है। तो ये आपको लिखने को आता है कि इतिहास के कोई 2 महत्व लिखिए। 2 नंबर के प्रश्न में आ सकता है, 1 नंबर के प्रश्न में आ सकता है। इतिहास के कोई महत्व लिखिए, इतिहास के कोई 2 महत्व बताइए, इतिहास के कोई 3 महत्व बताइए, तब आपको महत्व बताने होंगे। पहला, हम जब इतिहास को पढ़ते हैं, इनको पढ़ने से हमें एक प्रॉफिट है, मतलब इम्पोर्टेंस है, अनुभवों से सीखना। इतनी सारी चीज़ें हमारे पास में हो गई होती हैं कि हम उनसे सीखते हैं, उनसे हम बहुत कुछ सीखते हैं। और सीखने के लिए हम सीखते कैसे, उनको पढ़ते हैं, उनको पढ़ते हैं तो ये पता चलता है कि हाँ, ऐसी कंडीशन हुई थी, ऐसी प्रॉब्लम आई थी, तब उन लोगों ने क्या किया था। तो इतिहास से हमें अनुभवों से सीखने का मौका देता है। ये हमें यह दिखाता है कि कैसे पहले की समस्याओं का सामना किया गया था और उन्हें कैसे हल किया। मतलब समस्याएं आज भी बहुत हैं, उस समय भी बहुत रही होंगी, और आज के समय में बहुत सारे सोर्स तो हैं, पैसे भी हैं, लोगों को जानकारी भी, लेकिन उस समय ना पैसे थे, ना सोर्स, ना जानकारी थी। उस समय कोई गूगल नहीं था, तो कैसे होता था। आज तो हम गूगल कर लेते हैं, तुरंत यूट्यूब पे चले जाते हैं देखने के लिए, लेकिन तब तो कोई यूट्यूब नहीं था, गूगल नहीं था, तो समस्याएं तो हमेशा थी। तो प्रॉब्लम्स कैसे निकालते थे? तो उनके जो अनुभव थे या उन्होंने जो किया था उसको जब हम पढ़ते हैं तब हम सोचते हैं अरे वाह, ये तो हमने सोचा ही नहीं कि ऐसा भी कर सकते हैं, क्योंकि हमारी बुद्धि उतनी दूर जाती ही नहीं है। तो ये होता है अनुभवों से सीखना कि हम उन्होंने जो किया था ये चीज़ हम आज भी कर सकते हैं, क्योंकि समस्याएं सेम होती हैं। पहला। दूसरा है समाज का निर्माण। इतिहास विभिन्न समाज और संस्कृति के निर्माण में कैसे मदद कर सकता है, मतलब कैसे समाज में क्या हुआ, रूल क्या बना, चीज़ें क्या बनी, संस्कृतियाँ क्या क्या थी, लोग उस समय पूजा पाठ करते थे नहीं करते थे, मूर्तियाँ थी नहीं थी, क्या था, कैसे रीति रिवाज थे, धर्म क्या था, जाति पात क्या थी, राजनीतिक चलती थी नहीं चलती थी, समाज में कैसे रूल्स थे, अर्थ प्रणाली क्या थी, आर्थिक व्यवस्था क्या थी, कैसे कमाते थे, कैसे खाते थे, इन सब का समाज कैसे, आज कहते हैं ना कि समाज के लिए जीना पड़ता है, समाज को देख कर काम करना पड़ता है, समाज बहुत बहुमूल्य होता है, बहुत कीमती होता है, बहुत अच्छा स्रोत होता है, बहुत कुछ समाज के बारे में। तो ये समाज बनता कैसे, क्या आज ही समाज बना है? उस समय लोग की सोसाइटी नहीं थी, उस समय लोग नहीं थे, महिलाएं नहीं थी, बच्चे नहीं थे, आदमी थे, बुढ़े नहीं थे, दादा दादी नहीं थे, क्या नहीं थे, समाज था नहीं था, बहुत सारी चीज़ें। तो ये हमें इन सबको पढ़कर ही पता चलता है। इसीलिए इनका महत्व है कि उनको पढ़ते हैं तो हमें जानकारियाँ होती हैं कि ये चीज़ें नई नहीं हैं, पहले से हैं और होती आ रही हैं, और ऐसे ही क्रम में वन बाय वन करके चलती रहती हैं। आगे बढ़िए, तीसरा महत्व है क्या है, पुनरावलोकन और सुधार। मतलब उनको देखो और जो गलतियाँ उन्होंने की थी या जो चीज़ वो नहीं कर पा रहे या जो चीज़ वो सोच नहीं पा रहे थे उनमें चेंजेस करो। इतिहास के माध्यम से हमें अपनी गलतियों से सीख सकते हैं और उन्हें सुधार सकते हैं। जी हाँ, हो सकता है कि हम गलत रास्ते पे कर रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं, फिर हम उस चीज़ को ना करके उस चीज़ को एक रिपीट वे में अगर सही कर सकते हैं या सुधार सकते हैं, चेंज ला सकते हैं, तो कुछ उस तरीके से भी उस पर इम्प्लीमेंटेशन करके चेंज कर सकते हैं। तो वो करने का हम यहाँ से सीख सकते हैं कि हाँ, हम ऐसे ऐसे करके चेंजेस ला सकते हैं। तो इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए, बदलाव करने के लिए, उस प्रॉब्लम्स को नए तरीके से सॉल्व करने के लिए हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं। हम पता कहाँ से करते हैं, जब उनको पढ़ते हैं तब ये होता है कि ये गलतियाँ उन्होंने की थी, हमें नहीं करनी है। तो ये सारी चीज़ें सीखनी होगी। और आप ये सीखेंगे कहाँ से, जब आप इतिहास को पढ़ेंगे, एग्जाम्पल्स को पढ़ेंगे, उनकी बातों को पढ़ेंगे, तब आपको हर चीज़ समझ में आएगी। तो इसीलिए ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसको पढ़ने से हमारा समय बचता है और हम जल्दी से काम को कर भी लेते हैं।
नेक्स्ट है सामाजिक एकता। सोशल की जो यूनिटी है वो बनी रहती है। जैसे इतिहास का अध्ययन करने से क्या होता है कि सोशल की जो यूनिटी है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है कि कैसे हम समुदाय बना सकते हैं, कैसे हम जाति के अलग अलग जाति के लोगों को जोड़ सकते हैं या कैसे हम उनको जोड़ कर रखें। आज आप देखते हो कितने सारे मतभेद होते हैं, लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं, तो क्या उस समय भी हुआ करते थे? उस समय भी लोग थे, तो वो कैसे जीते थे, कैसे खाते थे, कैसे साथ साथ रहते थे, उनका सब कुछ जानना, उनके बीच में समझौता कैसे होता था, उनके बीच में इतनी समानता कैसे थी, लड़ाई झगड़े कैसे नहीं होते थे, क्या चीज़ें कैसी थी, वो एक साथ कैसे रहते थे, एक ग्रुप में कैसे रहते थे, इन सब के बारे में हमें उनसे पता चलता है। फिर उनके एग्जाम्पल्स के थ्रू हम सीखते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमको इतिहास से ही पता चलती हैं, यही इसका महत्व है जो हम इसको पढ़ते हैं। तो ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और आपको भी आएगा पेपर में, क्या कहता है कि कोई 2 से कोई 3 लिखो, तो 4 दिया है, कोई 2 याद कर लो, ठीक है, 4 दिया है, आप कोई 2 याद कर लीजिए। यहाँ तक बात समझ में आई? हो सकता है मैंने थोड़ा सा तेज़ बोला होगा। देखिए काम है, काम करना है, आप मल्टीपल टाइम सीख लो, आप बात को ध्यान से सुन लो, आप समझ लो थोड़ा सा, आप देख से 2 बार देख लीजिए वीडियोस को, क्लासेस को। क्लास है, पढ़ना है तो करना है, पढ़ना है तो करना है, पढ़ना है तो करना है, ठीक है। तो ध्यान रखिए। अब आगे बढ़े, यहाँ तक क्लियर कट में समझ में आया कि 4 पॉइंट, सिर्फ 4 पॉइंट बताए, ओनली 4। आगे बढ़ो, इनके स्रोत क्या क्या है। अब मैं कहेंगे मैम आपने इतनी बातें तो बता दी, लेकिन हम पढ़ें कहाँ से? तो मैं उनको हिंट दे देती हूँ, आपको पढ़ना होगा, ठीक है। आपके सिलेबस में फ़िलहाल नहीं आएगा, लेकिन कहाँ से पढ़ें, स्रोत क्या है, उनसे क्वेश्चन पूछ लेता। कहता है, प्रश्न आता है इतिहास के कोई 2 स्रोत बताइए, इतिहास के कोई 3 स्रोत बताइए, या प्रश्न बनेगा कि निम्नलिखित में से इतिहास के स्रोत कौन से हैं, छांटिए। तो क्वेश्चन है, अलग अलग तरीके से आ सकते हैं। जैसे युद्ध होता है तो तीर कहीं से भी आ सकता है ना, तो उस तरीके से क्वेश्चन है, कुछ भी दुआ का पूछ सकता है, लेकिन ये है कि सिलेबस से ही रहेगा, कभी कभी कोई सिलेबस से बाहर भी रहता है। पहला, लिखित रूप के स्रोत। बहुत सारी चीज़ें हैं जो लिखित है, रिटर्न है, जैसे बहुत सारे दस्तावेज है, पुराण है, इतिहास के ग्रंथ है, पत्रावली है, पत्र है, निबंध है और बुक्स है, बहुत कुछ है जो लिखा हुआ है। जब वो लिखा हुआ है, अलग भाषा में लिखा है, तो उसको हम ट्रांसलेट करते हैं और फिर उसको हम बताते हैं। तो लिखे हुए स्रोत हैं, लिखी हुई चीज़ें हैं, हम जब उनको पढ़ते हैं तो हमें जानकारी होती है, अच्छा ऐसा भी हुआ था, अच्छा ऐसा भी हुआ था, ओहो ये तो ध्यान ही नहीं दिया, ऐसी चीज़ें होती हैं। जब हम पढ़ते हैं तो दिमाग हमारा चलता है, अरे वाह क्या जानकारी थी, आज के लोग नहीं कर पाए तब के लोग कर ली, कैसे कर लिए, ये सब कुछ हमें पढ़ने से पता चलता है। तो लिखित रूप के बहुत सारे स्रोत हैं। लिखित रूप के स्रोत क्या क्या है वो मैं आपको बहुत सारा बताऊंगी, लेकिन कुछ जैसे दस्तावेज है, कोई पुराण है, वेदांग है, रामायण है, महाभारत है, ग्रंथ है, दीपवंश, महावंश, कुलवंश, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो बहुत कुछ बताती हैं। दूसरा, मौन साक्षात्कार। ऐसे लोग जो वहाँ उस समय जीते थे, उन घटनाओं को देखकर उनका इतिहास बन रहा है। कुछ रहे हैं, कुछ पूर्वज जिंदा रहे, वो आके अपने किसी नाती पोते को कुछ बताए, नाती पोते उनको कुछ बताए, तो कुछ चीज़ें चलती चली चल जाती हैं। तो कुछ इस तरीके से होते हैं, तो दो मिलते हैं। आगे बढ़िए, फिर है उपस्थिति साक्षात्कार। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो उस समय लोगों के द्वारा बनाई गई थी, जैसे कोई कला की चीज़ है, कोई मूर्ति है, कोई खंबा है, कोई पिलर है, कुछ भी है, कोई पत्थर है, कुछ भी बना था, कोई सामान बना था, कोई चीज़ें हैं, तो वो अगर ज़िंदा है या कहीं रखी हुई हैं, उन पर कुछ लिखा हुआ है, तो हम उससे भी जानकारी कर लेते हैं। आर्थिक स्रोत क्या थे, सिक्के कुछ मिल गए हैं, गैर ज़मीन में छिपे हुए थे, खोदा गया, उनको डिगिंग की गई, निकाला गया, तो सिक्कों पर राजा का नाम या वो सा टाइम, कोई सामग्री दबी हुई थी। अक्सर पहले क्या होता था कि मरते थे तो जलाने का सिस्टम नहीं था, हमारे हिंदू धर्म में जला देते हैं, मुस्लिम धर्म में नहीं जलाते हैं, आप जानते ही हैं। और जो पार्शियन लोग होते हैं वो तो फेंक देते हैं ले जाकर, जो ठीक है, मतलब ईसाई का भी शायद दफनाते हैं, और पार्शियन लोग भी ऐसा मैंने एक आध दो लोग को देख सुना है कि वो फेंक देते हैं, जो भी करते हैं अलग बात है, मतलब उस समय। लेकिन क्या कहते हैं, गड्ढा खोद के डिग करते थे, तो उनके जो सामान थे, औजार थे, मटके वटके जो भी रहता था, खाने पीने का बर्तन, कपड़ा सपड़ा सब कुछ, वो भी दफना देते थे। तो कुछ इस तरीके से सामान, हड्डियाँ गल गई, सब ख़राब हो गया, लेकिन वो चीज़ें बच गई, स्केलेटन मिल गया। तो ये सारे स्रोत हैं, चीज़ें हैं जिनसे हमें काफ़ी जानकारियाँ मिलती हैं, हम जान पाते हैं कि उस समय ऐसा था, चीज़ें ऐसी थी, लोग ऐसे थे, काम ऐसा था, हमें पता चलता है। आधुनिक स्रोत में कहते हैं, आधुनिक स्रोत संसाधन जैसे इंटरनेट डाटाबेस वगैरह है, इनके माध्यम से जो जानकारी डाटा मतलब इंटरनेट पे अवेलेबल है, बुक्स में अवेलेबल है, आप कोई स्रोत पढ़ रहे हो, किसी की बुक पढ़ रहे हो, किसी का कुछ सुन रहे हो, मैगजीन्स में कुछ छपा था, कोई चीज़ें थी, तो उनसे भी हम बहुत कुछ सीख लेते हैं। तो आधुनिक स्रोत का मतलब है कि मॉडर्न रिसोर्स क्या है, जहाँ पर हम मॉडर्न तरीके से, क्योंकि इस समय मॉडर्न ज़माना चल रहा है, तो हम उनके बेस पे कैसे जान पा रहे हैं, क्योंकि हम तो वहाँ पर जा नहीं सकते, खुदाई हमने की नहीं, हम तो सिर्फ रट्टा मारा है, देखा है, सुना है, पढ़ा है, चित्र देखा है, तो आज कैसे जान पा रहे हैं? तो गूगल करते हैं, हम क्या करते हैं, इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं, चीज़ों को जान लेते हैं, तो ये एक स्रोत होता है। तो ये रही आज की बहुत अच्छी क्लास, जितनी मुझे बतानी थी। 20 मिनट्स की क्लास भी मैंने इतना बड़ा PDF आपके लिए अरेंज भी किया था कि पूरी बात मैं आपको वन बाय वन करके बता दूँ। क्लास पसंद अगर आई है, हाँ कुछ आपने आज सीखा, समझा, जाना अच्छे तरीके से, तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, समय के साथ आइए, सीखिए, देखिए। प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में पूछिए। मिलते हैं फिर कल नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।